hindustan unilever ने तो भाई आ, मतलब सोचा नहीं था मैंने भी आ, कि भाई ये यहाँ इस सपोर्ट को भी तोड़ देगा। मतलब मैं सोच रहा था कि यहाँ इस सपोर्ट के ऊपर ही मान लो कंसोलिडेशन करता रहेगा, लेकिन इसने ये सपोर्ट भी तोड़ दिया। मार्केट में गिरावट होती थी तब hindustan unilever जैसे स्टॉक जो भाई एफएमसीजी के होते थे, ये स्टॉक बिल्कुल गिरते नहीं थे। डिफेंसिव स्टॉक इसलिए बोलते हैं एफएमसीजी और आईटी सेक्टर को, क्योंकि जब मार्केट गिरी होती तो ये स्टॉक भागते हैं। जैसे आपने आज आईटी स्टॉक देखे होंगे, ज़्यादातर भागे थे विप्रो, इन्फोसिस और एचसीएल टेक। लेकिन ये सेक्टर जब से आ, क्या भाई महंगाई, इन्फ्लेशन की वजह से भाई सेक्टर में थोड़ी सी दिक्कतें आ रखी हैं, उसकी वजह से स्टॉक आपको देख रहे हो गिरावट हो रही है, क्योंकि जो भाई माल कच्चा वाला आता है, रॉ मटेरियल आता है, उनके प्राइसेस बढ़ गए हैं, इसकी वजह से इनके प्रॉफिट थोड़े कम हो गए हैं और ये दिक्कत मुझे लग रहा है आने वाले टाइम में ठीक हो जाएगी, दिक्कतें ये सारी सही हो जाएंगी। लेकिन इससे भाई स्टॉक चला नहीं है hindustan unilever। हमने इसे कोरोना के टाइम में पिछली बार 2000 के आसपास डिस्कस किया था और आप देख लो अभी 2200 के आसपास है। और उसी टाइम हमने सेम स्टॉक किया था बजाज फाइनेंस डिस्कस 2000 के आसपास में, वो अभी छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार के ऊपर ही चल रहा है, 7000 तक तो था अभी थोड़े दिनों पहले। तो आप देख सकते हो वहाँ कितने अच्छे रिटर्न मिले हैं। और इसमें तो परफॉर्म नहीं किया कंपनी ने, मतलब कंपनी परफॉर्म कर भी रही है, लेकिन स्टॉक ने तो बिल्कुल एक साल से परफॉर्म नहीं किया। वैसे तो मुझे बहुत पसंद था, ब्लू चिप स्टॉक है, मल्टी बैगर भी है, काफ़ी कंसिस्टेंट रिटर्न है इसके, लेकिन चलो ठीक है, अब तोड़ दिया तो तोड़ दिया, लेकिन पसंद अभी भी मुझे, अभी भी मेरे मतलब व्यू काफ़ी अच्छे हैं इस पर, अभी भी भरोसा है। आप देखोगे तो सेक्टर की लीडर है एफएमसीजी की, लीडर के साथ तो मैं रहता ही हूँ हमेशा। हो सकता है रिटर्न थोड़े से कम मिले, लेकिन वही कंसिस्टेंट मिलेंगे, पोर्टफोलियो को सपोर्ट देता है hindustan unilever, तो अक्यूमुलेट कर सकते हैं। आ, नीचे एक लेवल और आएगा 2150, जहां दूसरा जो सपोर्ट आएगा। अभी तो ये सपोर्ट तोड़ दिया, हो सकता है नया यहाँ पर कोई सपोर्ट बना ले, नहीं तो 2150 नीचे सपोर्ट है। हमने यहाँ पे डिस्कस किया था एक बार, यहाँ पे भी हमने डिस्कस किया था, ये वाला लेवल पे शायद 2400 के आसपास डिस्कस किया था। उसके बाद यहाँ पे भी डिस्कस किया, जो अभी सपोर्ट चल रहा था 2300 रुपये के आसपास वाला, वो भी तोड़ दिया इसने। तो अगेन अगर यहाँ जाएगा 2150 पे तो आप तीसरी डिप लगा सकते हैं, उसके बाद तो 2000 ही आएगा, ठीक है। और इसमें देखो शॉर्ट टर्म वॉर्ट टर्म के चक्कर मत रहना hindustan unilever में, क्योंकि ये है डिफेंसिव स्टॉक, इसमें लग सकते हैं, टाइम लगता है भाई इनमें। साल आप देखो कोरोना के बाद से भी भाई इसमें क्या मतलब आपने देखा होगा रिटर्न कुछ नहीं मिले, तो लॉन्ग टर्म वाले इस पर बैट करें, शॉर्ट टर्म वाले में टाइम लग सकता है तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म वाले स्टॉक काफ़ी अच्छा है, वो आपकी मर्जी है। और बाकी अगर भाई ऑप्शन में काम करते हो तो पुट बेच सकते हो, इसकी सेल कर सकते हो 2000 रुपये की, काफ़ी बढ़िया है। वहाँ पे आपको बल्क में मिल जाएगा, अगर जाता है, वैसे जाएगा नहीं, मुझे तो श्योर हूँ कि 2000 के आसपास तक नहीं जाएगा, लेकिन अगर चला जाएगा तो वहाँ पे आप डिलीवरी उठा सकते हैं। तो ये भी कर सकते हैं आप, ऑप्शन है आपके पास। और बाकी कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी टेलीग्राम चैनल हमने खोला है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ ज्वाइन कर लो, काफ़ी सारी चीज़ें होती रहती हैं। जैसे अभी रिसेंटली विप्रो हमने कल ही कल ही डिस्कस किया था, आज देख लो चार परसेंट भाग लिया। तो ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी वहाँ पे, तो कर लेना। और बाकी आपकी मर्जी, आपका पैसा, फाइनेंशियल एडवाइजर पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी करनी अपनी है। और जय हिंद दोस्तों।